नमस्कार साथियों, आप सभी को बताना चाहूँगा कि हरियाणा की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है दोस्तों एग्जाम्स को लेकर। सेंट्रल यूनिवर्सिटी हरियाणा जो कि जाटपाली महेंद्रगढ़ के अंदर स्थित है दोस्तों, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नई अपडेट जारी कर दी है दोस्तों, जो कि हरियाणा स्टेट की सभी यूनिवर्सिटियों को एक परेशानी में डालने वाली अपडेट है दोस्तों। और इस यूनिवर्सिटी की जो वीसी हैं आरसी कुहाड़, वो यूजीसी की जो कमेटी बनाई गई थी दोस्तों, जिस कमेटी के हिसाब से रिपोर्ट देनी थी और, और उस हिसाब, उस रिपोर्ट के हिसाब पर यूजीसी को अपना डिसीजन लेना था, तो उस कमेटी के अध्यक्ष आरसी कुहाड़ को बनाया गया था, जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी महेंद्रगढ़ जाटपाली के अंदर स्थित है दोस्तों। और इस यूनिवर्सिटी में के जो ऑफिशियल वेबसाइट पर है दोस्तों एग्जाम्स को लेकर नोटिस जारी कर दिया है। और ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी यूजीसी की जो राह है, यूजीसी ने जो गाइडलाइन जारी की है, उस गाइडलाइन के हिसाब से दोस्तों ये यूनिवर्सिटी चल चुकी है। इन्होंने आज ही की डेट में कुछ समय पहले अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस जारी किया है, जिसकी अपडेट लेकर आपके बीच में पहुंचा हूं। दोस्तों आप यहां देख पा रहे हो कि सबसे ऊपर हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय central university of Haryana Jatpali Mahendragarh Haryana, यानी कि दोस्तों दिनांक भी आप यहां देख पा रहे होगे। और इस दिनांक के अंदर यहाँ इन्होंने अनाउंस कर रखा है कि बाईस सात दो हज़ार बीस, यहाँ आप डेट देख पा रहे होगे दोस्तों। इस डेट को यानी कि आज ही की डेट को इन्होंने ये नोटिस जारी किया है। और नोटिस का नंबर यदि देखना चाहो तो दोस्तों ये नोटिस का नंबर है। इसमें इन्होंने दोस्तों फर्स्ट पॉइंट के अंदर तो जो कोविड नाइन्टीन को लेकर पहले लिस्ट जारी की गई थी उसकी जानकारी दी है दोस्तों। और इसी में इन्होंने ये डेट मेंशन की है कि पहले जो रिवाइज गाइडलाइन आई थी उनतीस चार दो हज़ार बीस को पहले गाइडलाइन आई थी, उसके बाद जो नई गाइडलाइन आई है छः चार दो हज़ार बीस की दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग इसने इस नोटिस को जारी किया है। और इनका कहना ये है कि जो एग्जाम्स हैं, दो नंबर पॉइंट में इन्होंने बताया है कि जो एग्जाम कंडक्ट किए जाएंगे वो एक सितंबर से लेकर पंद्रह सितंबर के बीच में ये अपने यूनिवर्सिटी के छात्रों के एग्जाम लेने की बात कर रहे हैं दोस्तों, जो कि सरासर छात्र विरोध में है। कोरोना महामारी को देखते हुए ये डिसीजन लेना गलत है। और दोस्तों इन्होंने बताया है कि जो भी नोटिस जारी किया जाएगा आपको जानकारी दे दी जाएगी, भविष्य में कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी तो उसको यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ आप controller of exam doctor Vipin Yadav हैं, उनका सिग्नेचर देख सकते हो, उनका डेट के साथ दोस्तों सिग्नेचर यहाँ कर रखा है। और असिस्ट्रा, असिस्टेंट जो रजिस्ट्रार हैं दोस्तों सुंदरलाल शर्मा, उनका भी सिग्नेचर यहाँ मेंशन है बारह सात दो हज़ार बीस, यानी कुछ ही समय पहले इस नोटिस को ऑफिशियल वेबसाइट पर डाला गया है, जो कि हमारा यूट्यूब चैनल सबसे पहले अपलोड, अपडेट देने वाला यूट्यूब चैनल है दोस्तों। और आप सभी को एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ समय से धरना प्रदर्शन भी चल रहा है। छात्रों की मांग है कि भाई छात्र गेट के सामने बैठे हैं, ग्रामवासी गेट के सामने बैठे हैं, वे उठने की मांग ही नहीं कर रहे हैं और वो कह रहे हैं एक तो छात्रों को बिना परीक्षा के पास किया जाए, दूसरी उनकी मांग है दोस्तों कि जितने भी जैसे कि सी और डी ग्रुप में कर्मचारी लगाए जाते हैं, तो कुछ समय पहले इन्होंने आंदोलन किया था। आंदोलन के दौरान कोई वीसी था, पहले कौन था मुझे जानकारी नहीं है, उस वीसी ने ग्रामवासियों को आश्वासन दिया था कि भाई ग्रामवासियों ने जो फ्री में ज़मीन अवेलेबल करवाई थी यूनिवर्सिटी को, तो उसको लेकर सी और डी के कुछ कर्मचारी हैं जो डीसी डासी रेट पर लगाए जाते हैं, कच्चे कर्मचारी जिसको हम बोल सकते हैं, वो लोकल गांव के कर्मचारी लगाने की बात कही गई थी, जबकि अब की बार जो ठेका छोड़ा गया है उसमें उस बात को हटा दिया गया है। तो इन दोनों चीज़ों को लेकर ग्रामवासी गेट के सामने धरने पर बैठे हैं। इसी बीच यूनिवर्सिटी ने अपना एक नया लेटर जारी कर दिया जो कि छात्र विरोध में है। तो मैं सभी छात्र संघ से, सभी विद्यार्थियों से अनुरोध करना चाहूँगा कि हमें जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वीसी हैं आरसी कुहाड़, जो इस यूजीसी की कमेटी है जो बच्चों की कोविड नाइन्टीन को लेकर एग्जाम होने चाहिए नहीं होने चाहिए, इसको लेकर इनका अध्यक्ष वीसी वीसी को बनाया गया था। इन्हीं की गाइडलाइन के ऊपर यूजीसी ने अपनी जो नोटिस जारी किया है और जो भी बातचीत सभी विषयों से करने के बाद इसने अपनी कमेटी में जितने भी चार से पाँच सदस्य थे उन सभी सदस्यों से बात करने के बाद ये फैसला लिया है दोस्तों। और उस फैसले को हरियाणा स्टेट में लागू करने वाली पहली यूनिवर्सिटी central यूनिवर्सिटी of Haryana है, जिसका छात्र संघ और हमारा यूट्यूब चैनल पूर्ण रूप से विरोध करता है कि ये सरासर गलत है, विद्यार्थियों के पक्ष में फैसला बिल्कुल भी नहीं है। यदि कोरोना के केसेज एग्जाम की वजह से होते हैं तो दोस्तों ये सरासर गलत है। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आज ही की दिनांक में मनोहर लाल खट्टर द्वारा एक स्टेटमेंट जारी की गई है, घोषणा जारी की गई है कि जितनी भी छात्राएं हैं, छात्र हैं, उनको जैसे ही वो बीए फाइनल की कक्षा पास करेंगे तो ड्राइविंग लाइसेंस और जो पासपोर्ट है वो अवेलेबल करवा दिया जाएगा डिग्री के साथ। तो दोस्तों मैं उनको ये कहना चाहूँगा सरकार को, मनोहर लाल खट्टर को, कि फ़िलहाल तो विद्यार्थियों को डिग्री की ज़रूरत है, उनको पासपोर्ट की और उसकी ज़रूरत नहीं है। यदि कोई विद्यार्थी परीक्षा देने आता है और वो कोरोना पॉजिटिव हो जाता है तो पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर उसके घर पे डेथ सर्टिफिकेट भी जा सकती है। तो ये सरासर गलत है और ये सरकार को इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए, वीसी को इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए, यूजीसी को इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए, केंद्रीय मंत्रालय को इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए और तुरंत प्रभाव से इन एग्जाम्स को कैंसिल करने का नोटिस जारी करना चाहिए ताकि विद्यार्थियों के माइंड के ऊपर जो बोझ है उसको कम किया जा सके और विद्यार्थी अपने आप को जो आगामी परीक्षाओं की तैयारी है उसके लिए तैयार कर सके। दोस्तों फिलहाल आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि भविष्य की लेटेस्ट अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि भविष्य में आने वाली कोई भी लेटेस्ट अपडेट है सबसे पहले सबसे तेज़ आप लोगों को उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।